Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं बात करने वाली हूँ दही के बारे में कि बच्चों को दही कब से खिलाना चाहिए, खिलाना चाहिए या नहीं खिलाना चाहिए, क्योंकि दही के बारे में बहुत सारे कन्फ्यूज़न होता है, ख़ासकर पेरेंट्स को, कि बहुत सारे लोग कहते हैं कि दही बहुत गर्म होता है, कुछ लोग कहते हैं दही ठंडा होता है। तो ऐसे में पेरेंट्स जो खासकर जो नई मदर हैं वो समझ नहीं पाती हैं कि बच्चे को दही दें या ना दें, फ़ायदा करेगा या नुकसान करेगा। और कुछ लोग कहते हैं सर्दियों में नहीं देना चाहिए। तो आज का वीडियो इसी टॉपिक पे है, तो इसलिए प्लीज़ वीडियो को आखिरी तक देखिएगा, जिससे सभी जानकारी आपको मिल सके। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि दही कितने महीने से देना चाहिए बच्चे को। तो जब सिक्स महीने से आप ठोस आहार बच्चे को देना शुरू करें, आप दही भी उसी टाइम से बच्चे के खाने में ऐड कर सकती हैं। बस शुरुआत में आपको क्या ध्यान रखना है कि जब आप सिक्स मंथ से शुरू करें तो आप शुरुआत में एक या दो चम्मच से ज़्यादा ना दें। जब आप शुरुआत में पाँच दिन तक लगभग आप एक से दो चम्मच आप डेली देंगी तो आपको ये पता चल जाएगा कि बच्चे को उससे कोई एलर्जी तो नहीं हो रही है, या ऐसा तो नहीं हो रहा है कि देने से सर्दी खांसी या छींक आने लगी, ऐसा तो नहीं हो रहा है, या बच्चे को लूज़ मोशन वगैरह तो नहीं हो रहा है, डाइजेस्ट हो रहा है सही से या नहीं हो रहा है। पाँच दिन में आपको पता चल जाएगा। अगर कोई भी दिक्कत होती है तो आप उसको कुछ दिन के लिए स्किप कर दीजिए, एक महीने दो महीने के लिए आप स्किप कर दीजिए, उसके बाद एक दो महीने बाद आप फिर से ट्राई कर सकती हैं। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। वैसे ज़्यादातर बच्चों को दही सूट करता है और कुछ बच्चों को दूध से एलर्जी होती है, ऐसे बच्चों को भी आप दही ट्राई कर सकती हैं। ज़्यादातर बच्चों को दही सूट कर जाता है, तो ये भी चीज़ आप कर सकती हैं। अब दही के इतने सारे फ़ायदे भी हैं कि बच्चों को दही ज़रूर देना चाहिए। बच्चे को दही देने से बच्चे की इम्यूनिटी स्ट्रांग होती है, उसका इम्यूनिटी पावर बूस्ट होता है। और उसी के साथ साथ अगर आप दही देती हैं बच्चे को तो ये बच्चों की आंतों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। इससे बच्चे का जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो बहुत ही अच्छे से वर्क करता है और बच्चे को खाना आसानी से डाइजेस्ट हो जाता है, क्योंकि दही में कुछ ऐसे प्रोबायोटिक और बैक्टीरिया पाए जाते हैं जिसकी वजह से दही बच्चों की आंतों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। और ये बच्चे के दिमाग को भी शांत रखता है, क्योंकि इसमें कुछ ऐसे बैक्टीरिया पाए जाते हैं जो बच्चे के दिमाग को शांत रखते हैं और दिमागी विकास भी बहुत अच्छा होता है और बच्चे को नींद भी बहुत अच्छी आती है। तो क्योंकि छोटे बच्चों का दो साल के जो अंदर के जो दो साल तक के बच्चे होते हैं उस टाइम में दिमागी विकास बहुत तेज़ी से होता है, तो इसलिए उस टाइम में अगर आप बच्चे को दही देती हैं तो दिमागी विकास अच्छा होगा। और दही में कैल्शियम और प्रोटीन भी बहुत अच्छी क्वांटिटी में पाया जाता है, इसलिए अगर आप बच्चे को दही खिलाती हैं, बराबर आप देती हैं बच्चे को दही, तो बच्चे की हड्डियाँ काफ़ी मजबूत होंगी, हड्डियों का विकास अच्छे से होगा, बच्चे की हड्डियाँ कमज़ोर नहीं रहेंगी, अच्छे से मजबूत होंगी। कब नहीं देना है, अगर बच्चे को उससे एलर्जी हो रही है, सर्दी खांसी जकड़न हो रही है, रैशेज़ हो रहे हैं, या डाइजेशन में कोई दिक्कत हो रही है तो आप बच्चे को ना दें, आप कुछ दिन बाद फिर से ट्राई करें। उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक ज़रूर करें।